हेलो गुड आफ्टरनून बच्चों, जल्दी से ज्वाइन करिए, जल्दी से। जय Shri Mahakal. Hello hello everyone, good afternoon, good afternoon. Saloni, Shubham, Prashant, Ajay, Kundan, Renu, Rakesh, good afternoon. Kartikeya, good afternoon बेटा। मेरी आवाज़ आ रही है आप सबको? आवाज़ आ रही है एकदम क्लियर? नमस्ते बेटा, जय श्री राम, राधे राधे, गुड आफ्टरनून। आर्यन, हम्म, तो बेटा जल्दी से ज्वाइन कर लो और हम लोग कल जहाँ टॉपिक हमने छोड़ा था वहीं से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। सर हमारा कमेंट आ रहा है, आ रहा है बेटा अवनीश, आपका कमेंट आ रहा है। अतुल यादव, दीपक, विकास, शुभम साहनी, सविस्ता, निहारिका, गुड आफ्टरनून बेटा। वंश, आशीष, धनंजय, अभी तो नोटिस आया था। हम्म, अजय, अजय, ठीक। देखिए बेटा कल हमने, कल हमने एक टॉपिक पढ़ा था एंथर का स्ट्रक्चर, टीएस ऑफ एंथर, ठीक है। तो जल्दी से अब हम वहीं पे स्टार्ट करते हैं, अपने टॉपिक पे आते हैं। जब हमने टीएस ऑफ एंथर पढ़ा था, ट्रांसवर्स सेक्शन ऑफ एंथर, तो हमने उसमें देखा था कि चार परतें होती हैं उसमें, चा-, फोर लेयर्स होती हैं, है ना। मुकेश कुमार बेटा, my name is Vishal Sharma, ठीक। जय भीम, सागर पात्रे, ठीक है, अनुराग, गुड आफ्टरनून। तो बेटा फोर लेयर्स हमने पढ़ी थी देखो कल हमने, और इन लेयर्स के हमने फंक्शंस भी पढ़ लिए थे। ये कौन कौन सी लेयर्स थी? सबसे बाहर की लेयर को हम एपिडर्मिस कहते थे, ठीक है, बाह्य त्वचा। दूसरी जो लेयर थी वो एंडोथीसियम थी। तीसरी लेयर जो थी वो हमारी मध्य परत यानी मिडिल लेयर थी, एंड फोर्थ लेयर जो थी वो हमारी टेपिटम थी, ठीक है।
शुरू की तीन लेयर का काम हमने पढ़ा था कि ये इनके अंदर जो परागकण बन रहे होते हैं, इसके अंदर जो परागकण बनेंगे उनकी सुरक्षा करना, संरक्षण करना था। और सबसे अंदर की जो लेयर थी टेपिटम, इसका मेन काम क्या था बेटा? जो भी डेवलप्ड पॉलिन पॉलिन ग्रेन्स हैं, जो पॉलिन ग्रेन विकसित हो रहे हैं, उनको न्यूट्रिशन प्रोवाइड करना, है ना। अब यहाँ पे एक और चीज आपको थोड़ा सा सीखनी है कि देखिए जो बेटा टेपिटम होता है हमारा, सबसे पहले टेपिटम क्या है, टेपिटम पे ही ज्यादातर क्वेश्चन बनते हैं, तो इसलिए इसके बारे में थोड़ा जान लो। टेपिटम क्या है, एक तो इनर मोस्ट लेयर है, ठीक है, इनर मोस्ट लेयर यानी सबसे आंतरिक भित्ति, इसको हम कह सकते हैं आंतरिक भित्ति, ठीक है, या परत, भित्ति कह लो या परत कह लो। इनर मोस्ट लेयर के अलावा it is multinucleated, its cells are multinucleated. अगर हम इसकी कोशिकाओं की बात करें, इट्स सेल्स आर मल्टीन्यूक्लिएटेड। बेटा ये जो टेपिटम है, इसकी जो सेल्स हैं, है ना, उनमें बहुत सारे न्यूक्लियस होते हैं। मल्टीन्यूक्लिएटेड मतलब क्या होता है, बहुकेंद्रकीय, यानी इसकी कोशिकाएं बहुकेंद्रकीय होती हैं, इसकी कोशिकाएं बहुकेंद्रकीय होती हैं, कोशिकाएं बहुकेंद्रकीय, ठीक है। बहुकेंद्रकीय का मतलब क्या है बेटा, बहुत सारे न्यूक्लियस, बहुत सारे केंद्रक। और एक और चीज, इट हैज डेंस साइटोप्लाज्म, है ना, यानी इसकी कोशिकाओं में जो साइटोप्लाज्म होता है वो काफी गाढ़ा होता है, डेंस, डेंस साइटोप्लाज्म, ठीक। तो ये हमें, हाँ सर हिंदी, अमित चौरसिया बेटा हिंदी में, इट हैज डेंस साइटोप्लाज्म, यानी कोशिका द्रव्य, कोशिका द्रव्य कैसा होता है, सघन, ठीक, ये होता है। तो टेपिटम पे अगर हमारे क्वेश्चन बनते हैं तो ये दो तीन पॉइंट आपको ध्यान रखने हैं। टेपिटम, हाँ सर ये गुड एग्जाम में आएगा, ये इंपॉर्टेंट है, टेपिटम आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, इसीलिए मैं टेपिटम को, ये क्या है आपका बेटा, इंपॉर्टेंट फॉर बोर्ड एग्जाम, ठीक है। इस पर क्वेश्चन आता है कि what is the function of tapetum and write a short note on it, ठीक है। यानी टेपिटम के ऊपर आपसे एक छोटा सा नोट्स लिखवाया जा सकता है और इसके फंक्शन पूछे जा सकते हैं। तो आप बताओगे कि जो टेपिटम होता है ये हमारे परागकोश की सबसे आंतरिक परत होती है, इसका कोशिका द्रव्य सघन होता है, यह बहुकेंद्रकीय होती है, ठीक है। यानी it is the innermost layer and it is multinucleated and it has multinucleated cells with dense cytoplasm.
बिल्कुल, मैं हिंदी इंग्लिश दोनों में बोल रहा हूँ, हिंदी में भी बोल रहा हूँ और इंग्लिश में भी, ठीक। टेपिटम क्या है, नाम है लेयर का, तो इसको हिंदी में भी क्या है, टेपिटम ही कहते हैं। हिंदी में भी आपको क्या लिखना है, टेपिटम ही लिखना है, ठीक है। टेपिटम ये कोशिका भित्ति का नाम है, जो अंदर परागकोश के अंदर जो परत है उसका नाम है। <laughs> नहीं, बाकी परत भी आ सकती है, ऐसा नहीं है। मैं क्या कह रहा हूं, आपसे पूछा जा सकता है, जैसे मान लो अगर ऐसे क्वेश्चन आ जाता है कि पूरा परागकोश का अनुदैर्ध्य कटिंग का एक्सप्लेनेशन करो, ऐसे क्वेश्चन सपोज आता है, तो आपको चारों परतों के बारे में बताना पड़ेगा कि सबसे बाहर इसमें एपिडर्मिस होती है, बाह्य त्वचा, फिर इसके बाद एंडोथीसियम होती है, फिर इसके बाद आपको बताना पड़ेगा मिडिल लेयर होती है, ठीक है। देखो एक बार और ध्यान से सुन लो, जो बच्चे नहीं आए हैं, देखो जैसे मान लो ये हमारा, ठीक है, ये हमारा एंथर है, परागकोश है। अब मैंने तुमसे कहा कि सबसे बाहर की भित्ति क्या है, एपिडर्मिस। देखिए एपिडर्मिस तो सिंगल लेयर ही होगी, लेकिन इसके बाद क्या होता है, इसके बाद मान लो ये हमारी टेपिटम है, है ना, ऐसे करके टेपिटम की ये कोशिकाएं हैं, ये टेपिटम एक हमने लेयर बना दी सपोज, तो इसके अंदर जो न्यूक्लियस होंगे वो कैसे होंगे बेटा, इसके अंदर न्यूक्लियस, कई सारे न्यूक्लियस हो सकते हैं एक कोशिका के अंदर, ठीक। तो ये मल्टी न्यूक्लिएटेड कोशिका हो सकती हैं। टेपिटम के बाहर कौन सी लेयर होती है, टेपिटम के बाहर कौन सी लेयर है बेटा, टेपिटम के बाहर होती है मिडिल लेयर। तो देखिए मिडिल लेयर जो होती है वो एक लेयर नहीं कई लेयरों में हो सकती हैं। मिडिल लेयर, मिडिल लेयर की कई परतें हो सकती हैं एक साथ, ठीक। ग्रीन कलर से जो बना रहा हूं ये मिडिल लेयर है, मध्य परत। और फिर इसके बाहर कौन होती है, इसके बाहर बताओ, एंडोथीसियम। तो ये पिंक कलर से मान लो मैंने एंडोथीसियम की लेयर बना दी, ठीक है, एंडोथीसियम की लेयर हो गई। एंडोथीसियम की भी एक से ज्यादा लेयर हो सकती हैं। और सबसे बाहर क्या होती है, सबसे बाहर तो आपकी है ये चार लेयर हो गई आपकी। देखो सबसे बाहर की लेयर का नाम क्या है, एपिडर्मिस, ठीक, एपिडर्मिस। कल हमने ये पढ़ लिया था, बट मैं फिर से एक बार रिवाइज करा रहा हूं। पिंक कलर की जो लेयर है ये हमारी कौन सी है बताओ, एंडोथीसियम, ये है हमारी एंडोथीसियम, ठीक है। ग्रीन कलर की जो लेयर है हमारी, इनको हमने क्या बताया था, मिडिल लेयर, तो ये मिडिल लेयर हो गई, मध्य परत, ठीक है। और सबसे ये व्हाइट कलर की जो सबसे अंदर की लेयर है ये हमारी क्या है, हमारी टेपिटम है ये। तो ऐसे कई लेयर हो सकती है हमारी।
ठीक, ये कल मैं समझा चुका हूं, मैंने बस आपको रिवीजन में बताया है कि हमारा जो टेपिटम है ये सबसे आंतरिक भित्ति है, ठीक है, जो पोषण का काम करता है, ठीक है। अब चलिए, अब इसके बाद हम आगे के टॉपिक पे आते हैं। अब इसके बाद क्या होता है देखो, एक और बात समझ लो, एक और बार, जिन लोगों को नहीं समझ में आया है वो एक बार और समझ लो, ठीक है। देखो मुझे ये बताओ, और तुम्हारा एक डायग्राम ये वाला, चलो एक बार और हम समझ लेते हैं कि सपोज ये हमारा ये हमारा एंथर था। एंथर के सबसे अन, सबसे बाहर की लेयर एपिडर्मिस, फिर second layer endothecium, third layer middle layer मध्य परत, और चौथी टेपिटम। तो अब मैं सारी नहीं बना रहा, मैं बस आपको समझाने के लिए एक एक करके बस लाइन खींच दे रहा हूं। सबसे बाहर एपिडर्मिस, इसके बाद मिडिल लेयर, पिंक कलर की हमारी मिडिल लेयर, और उसके बाद हमारी बेटा कौन सी आती है लेयर, बताओ जल्दी से, टेपिटम। तो ये हो गई हमारी टेपिटम, ठीक है। यहां तक अब किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए। चार लेयर हो गई हमारी। अब इन चार लेयर, हाँ अरशद क्या कह रहे हैं सर, नोट्स अब भी बनाए या चैप्टर कंप्लीट होने पे? चैप्टर कंप्लीट होने पे बना लेना। सर क्या सब नोट में बना सकते हैं? बिल्कुल बना सकते हैं। अभिनव के कमेंट आ रहे हैं। हाँ सैनवास कह रहे हैं सर मेरा कमेंट नहीं आ रहा, क्या आ रहा है Shanwaz? Sneha yes sir, Abhishek Kumar sir tapetum microsporangium का अंदर होता है क्या? देखो माइक्रोस्पोरेंजियम इस, इसको कह रहे हैं हम माइक्रोस्पोरेंजियम, ये वाला जो चैम्बर है ना, ये वाला, इसको माइक्रोस्पोरेंजियम कहते हैं। आप ये समझो कि ये एंथर के, एंथर का इनरमोस्ट लेयर है, एंथर की इनरमोस्ट लेयर है आपकी, ठीक है, एंथर की इनरमोस्ट लेयर क्या, टेपिटम। और टेपिटम इनरमोस्ट लेयर है तो टेपिटम के अंदर क्या होता है वो समझने वाली चीज है, ठीक है, अभी बताता हूं मैं।
ठीक, टेपिटम के अंदर पूरा माइक्रोस्पोरेंजियम है, और माइक्रोस्पोरेंजियम के यहाँ सेंटर में देखो, ये जो व्हाइट कलर से ये जो सारे टिश्यूज होते हैं, इनको कहते हैं हम स्पोरोजीनस टिश्यूज। एक group mass of sporogenous tissues present रहता है बेटा यहाँ पे, यहाँ, यानी हर एक टेपिटम के अंदर, हर एक टेपिटम के अंदर मैं केवल अब हर जगह ये माइक्रोस्पोरेंजियम हो गया पूरा चैम्बर, इसमें ये ब्लू कलर की क्या है, ये टेपिटम है, और टेपिटम के अंदर क्या भरे हुए हैं बेटा, ये स्पोरोजीनस टिश्यूज। क्या है बेटा, स्पोरोजीनस टिश्यूज, लघु बीजाणु जनन कोशिका, ठीक है, लघु बीजाणु जनन कोशिका। अब थोड़ा और डीप में आ गए हम, मैं बता रहा हूं आपको माइक्रोस्पोरोएंजियम की जो सबसे इनरमोस्ट सेल है, लेयर है, उसका नाम है टेपिटम। और टेपिटम के अंदर यानी सेंटर में क्या भरा हुआ है, टेपिटम के अंदर माइक्रोस्पोरेंजियम के सेंटर में क्या भरा हुआ है, स्पोरोजीनस टिश्यूज, ठीक। हाँ, चैप्टर खत्म होने के बाद बना लेना बेटा, कोई बात नहीं। इनको ये जो व्हाइट कलर से मैं बना रहा हूं, ये इनका नाम क्या है बेटा, स्पोरोजीनस टिश्यूज, ठीक है, स्पोरोजीनस टिश्यूज। देखो मैं आपको दिखा दे रहा हूं, लिखा देखो, लघु बीजाणु जनक, लघु बीजाणु जन ऊतक, लघु बीजाणु जन ऊतक, हाँ हिंदी में यहां लिखा हुआ है, ठीक है, लघु बीजाणु जन ऊतक। ये क्या होते हैं देखो, यह घने सजातीय कोशिकाओं का समूह होते हैं, घने सजातीय कोशिकाओं का समूह होते हैं। These are group of compactly arranged homogeneous cells, these are group of compactly arranged homogeneous cells, यानी टेपिटम के अंदर एक सेल्स का एक पूरा ग्रुप होता है, और ये सेल्स कैसी होती है, सारी एक जैसी, यानी सजातीय, एक जैसी कोशिकाओं का पूरा एक समूह होता है, इसलिए हम इसे क्या कह रहे हैं, टिश्यू। और क्योंकि ये क्या बनाएंगे आगे चल के, स्पोर्स बनाएंगे, इसलिए इनका नाम है स्पोरोजीनस टिश्यूज, या हम क्या कह रहे हैं इनको, लघु बीजाणुजन ऊतक। दूसरा, these are present at the centre of microsporangium, microsporangium के सेंटर में, सजातीय मतलब एक जैसी, गंगा बेटा सजाती का मतलब होता है एक जैसी कोशिकाएं सारी, जो साइज एंड शेप में बिल्कुल समान होंगी, सिमिलर होंगी, ठीक है। आदित्य सर अलग से भी नहीं, ये जितना भी मैं पढ़ा रहा हूं ये सब पीडीएफ की फॉर्म में आपको ऐप पे मिल जाएगा, ठीक। हाँ ठीक है, धनंजय अभी बताएंगे। आदित्य ठीक है, देखो these are present at the centre of microsporangium, लघु बीजाणुधानी के केंद्र में स्थित होती हैं। सिंपल, देखो अगर एक या दो नंबर में आपसे पूछा जाता है बोर्ड के एग्जाम में कि लघु बीजाणु जनक ऊतक क्या होते हैं और कहां पाए जाते हैं, तो तुरंत आप क्या बताओगे, आपके दिमाग में तुरंत आएगा कि जो लघु बीजाणु जनक ऊतक होते हैं यह घने सजातीय कोशिकाओं का एक समूह होते हैं जो लघु बीजाणुधानी के केंद्र में स्थित होते हैं। ठीक है, अभी हमने डायग्राम पढ़ा था, देखो ये क्या है हमारे स्पोरोजीनस टिश्यूज, ये व्हाइट कलर से बिल्कुल ब्लू लेयर के सेंटर में मैंने बनाए हैं। ठीक है, ब्लू लेयर के सेंटर में, तो यहां पर ये सेंटर में आपको दिख रहे हैं ये व्हाइट कलर के क्या है, एकदम ग्रुप ऑफ सेल्स। ठीक, एपिडर्मिस बेटा बाहर की लेयर, एपी माने बाहर की लेयर, डर्मिस माने होता है लेयर और एपी माने बाहर। दिनेश, ठीक है, हाँ सर नोट्स कैसे बनाए मैं हम बता दो, ठीक है अभी बता रहा हूँ। आकाश राजपूत सर उसके पीडीएफ डाल दिया करो, ठीक है ओके। हाँ अर्पिता आ रहा है सर, मेरा मैसेज आप तक जा रहा है, आ रहा है बेटा। सर कितने दिन में कंप्लीट हो जाएगा चैप्टर? बेटा चैप्टर दिनों से अगर आप मेजर करोगे तो कोई हम कोई रेस थोड़ी है। देखो आपको ना बिल्कुल बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर होने चाहिए। आप मान लो हमें चैप्टर दस दिन में खत्म होना है सपोज, और उसको हम जल्दी जल्दी करा के आठ दिन में करा दें या सात दिन में करा दें, और आपके डाउट क्लियर ना हो तो फायदा क्या उससे। लेकिन कोई चैप्टर दस दिन में खत्म होना है लेकिन हमने उसमें पंद्रह दिन लगाए एक एक चीज अच्छे से समझा के, तो इसमें क्या है आपका तो कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा है ना, क्योंकि आपको सिर्फ बोर्ड पे थोड़ी फोकस करना है भाई। अगर सौ रुपए में आपकी नीट लेवल तक आपकी कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए तो क्या बुराई है बताइए मुझे। ठीक है, इसलिए बहुत ध्यान से धीरे धीरे चलते हैं अभी। और अभी क्या है कि बच्चे जुड़ रहे हैं, नए नए बच्चे आ रहे हैं, तो बहुत तेजी से भागने से कोई फायदा भी नहीं है बेटा। ठीक है, हाँ सागर विजिबल है आपके, हाँ भोलू आ रहा है, तुम्हारा कमेंट आ रहा है भोलू, सबके कमेंट आ रहे हैं। साक्षी सर टेलीग्राम पर डाउट सॉल्व होगा, हाँ बिल्कुल आपका एक ग्रुप बनाएंगे वहां पे। उमा उमाकांत साहू, हाँ अभी उमाकांत बेटा अभी माइक्रोस्पोरोजेनेसिस पे पहुंच रहे हैं, जल्दी से समझो, ठीक है। तो what is sporogenous tissues, what is sporogenous tissues? Sporogenous tissues is a group of compactly arranged homogeneous cells which are present at the center of microsporangium. लघु बीजाणु जन ऊतक क्या होते हैं? वह ऊतक जो सजातीय कोशिकाओं का एक समूह है और लघु बीजाणुधानी के केंद्र में स्थित होते हैं, उन्हें हम कहते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं बेटा? लघु बीजाणुजन ऊतक, ठीक है। तो यहाँ से सब लोग अपनी डेफिनेशन लिख लेंगे, ये स्पोरोजीनस टिश्यूज की डेफिनेशन हो गई, ठीक। अब आते हैं हम अपने अगले टॉपिक पर, और अब हमारा अगला और इंपॉर्टेंट टॉपिक क्या है बेटा? माइक्रोस्पोरोजेनेसिस, लघु बीजाणु जनन। लघु बीजाणु, सर अंतःचोल किसे कहते हैं? अंतःचोल बेटा हम इंटाइन और एक्जाइन पढ़ेंगे अभी, वहाँ पर पॉलन ग्रेन में बताएँगे, ठीक है। अंतःचोल माने अंदर की लेयर, ठीक। अमन कुमार सर फिर से बताइए। अमन आप लेट आए हो तो आप बाद में देख लेना, ऐप पर है ना, ये वीडियो है ही, आपको मिल ही जाएगा, रिकॉर्डेड क्लास मिलेगी, आप उसमें एक बार देख लेना। आदित्य, आशीष कुमार सर, परागमात्र कोशिका, पराग मात्र कोशिका, हाँ अभी बता रहे हैं पराग मात्र कोशिका। अभी देखो जल्दी से देखो बच्चों, ये क्या है यहाँ पे, यहाँ पर देखो सबसे पहले माइक्रोस्पोरोजेनेसिस। माइक्रोस्पोरोजेनेसिस का मतलब होता है लघु बीजाणु जनन। लघु बीजाणु जनन किसे कहते हैं? माइक्रोस्पोरोजेनेसिस किसे कहते हैं? तो देखो पहले इंग्लिश वाले समझो। The process of, the process of formation of microspores from pollen mother cells through meiosis is called, is called microsporogenesis, is called microsporogenesis. किसे कहते हैं बेटा? यानी एक ऐसी प्रोसेस जिसमें माइक्रोस्पोर्स बनते हैं पॉलिन मदर सेल से, उस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं बेटा? उस प्रोसेस को कहते हैं माइक्रोस्पोरोजेनेसिस। देखिए जिस किसी के पीछे, जिस किसी वर्ड के पीछे बेटा जेनेसिस वर्ड लग जाए, ये ध्यान से सुन लो सब लोग, जिसके पीछे जेनेसिस वर्ड लग जाए तो जेनेसिस का मतलब होता है बेटा फॉर्मेशन। जेनेसिस का मतलब क्या होता है? फॉर्मेशन। तो जैसे माइक्रोस्पोर के पीछे लगाए तो माइक्रोस्पोर का फॉर्मेशन, तो इसलिए हम इसे कह रहे हैं माइक्रोस्पोरोजेनेसिस, मतलब फॉर्मेशन ऑफ माइक्रोस्पोर। और माइक्रोस्पोर बनेंगे किससे? माइक्रोस्पोर बनेंगे किससे बेटा? तो माइक्रोस्पोर बनते हैं pollen mother cell, pollen mother cell, या हम इसको कह सकते हैं microspore mother cell. Pollen mother cell को एक और नाम दे सकते हैं बेटा क्या? Microspore mother cell. आया समझ में सबको? आया समझ में? अब हिंदी में, हिंदी वाले देखो जल्दी से, हिंदी वाले समझ लो। लघु बीजाणु जन किसे कहते हैं? लघु बीजाणु जनन यानी देखो एक पराग मात्र कोशिका से अर्धसूत्री विभाजन द्वारा लघु बीजाणु के निर्माण की प्रक्रिया, लघु बीजाणु के निर्माण की प्रक्रिया को लघु बीजाणु जनन कहते हैं। हिंदी वाले लघु बीजाणु जनन कहते हैं। किसे कहते हैं बेटा? किसे कहते हैं? मा, पराग मातृ कोशिका से अर्धसूत्री विभाजन द्वारा, पराग मातृ कोशिका से अर्धसूत्री विभाजन द्वारा लघु बीजाणु के निर्माण की प्रक्रिया को, लघु बीजाणु के निर्माण की प्रक्रिया को लघु बीजाणु जनन कहते हैं। ठीक है, तो यानी क्लियर ऐसे समझो आप कि बनना किसको है, माइक्रोस्पोर का बनना है, है ना, माइक्रोस्पोर का फॉर्मेशन करना है हमें, लघु बीजाणु जनन बनाना है, लघु बीजाणु बनाना है। तो लघु बीजाणु के बनाने की प्रक्रिया लघु बीजाणु जनन, माइक्रोस्पोर के फॉर्मेशन की प्रोसेस माइक्रोस्पोरोजेनेसिस। ठीक है, ठीक, समझ में आ गया? एक बार फिर से देखो, एक बार फिर से माइक्रोस्पोरोजेनेसिस। ठीक, जो लोग नहीं समझे एक बार फिर से देखो, माइक्रोस्पोरोजेनेसिस यानी हिंदी में हम इसको कहते हैं लघु बीजाणु जनन। क्या कहते हैं बेटा? लघु बीजाणु, बीजाणु जनन। ठीक, देखिए सिंपल सा मतलब है इसका, यानी इंग्लिश में हम कह रहे हैं फॉर्मेशन ऑफ माइक्रोस्पोर्स। क्या कहते हैं हम इसको? फॉर्मेशन ऑफ माइक्रोस्पोर्स। ये जो प्रोसेस है माइक्रोस्पोर्स के बनाने की प्रक्रिया, या हम इसे कहें लघु बीजाणु बनाने की प्रक्रिया, लघु बीजाणु बनाने की प्रक्रिया। अब देखिए कोई चीज बनेगी तो कहां से बनेगी ये बताओ। कोई कोशिका बन रही है, मान लो कोई कोशिका बन रही है तो किससे बनेगी? किसी मातृ कोशिका से। तो यहां पर मातृ कोशिका कौन है? यहां पर है pollen mother cell, pollen mother cell यानी पराग मातृ कोशिका, इसे हम कहते हैं पराग मातृ कोशिका। और पराग मातृ कोशिका में एक डिवीजन होता है बेटा, सेल डिवीजन। सेल डिवीजन को कहते हैं मियोसिस, अर्धसूत्री विभाजन कहते हैं इसे। और इसमें मियोसिस होगा इस मातृ कोशिका में, और इससे क्या बनेंगे? पॉलन ग्रेन्स, या हम इसे क्या कहें, माइक्रोस्पोर्स। चाहे तो इसको आप सीधे कह सकते हो कि इसमें पॉलन ग्रेन्स बन रहे हैं, और या हम इसको क्या कह सकते हैं, माइक्रोस्पोर्स।
एक ही बात है बेटा, माइक्रोस्पोर्स या पॉलन ग्रेन्स एक ही बात है, ठीक है। हिंदी में हम इसे क्या कहेंगे? लघु बीजाणु बनाने की प्रक्रिया किससे शुरू होती है? पराग मात्र कोशिका से, पराग मात्र कोशिका। और इस पराग मात्र कोशिका में क्या होगा बेटा? अर्धसूत्री विभाजन। क्या होगा? अर्धसूत्री विभाजन। अब ये अर्धसूत्री विभाजन क्या होता है बेटा? आपने क्लास इलेवेंथ में पढ़ा होगा अर्धसूत्री विभाजन। और इससे क्या बनेंगे? पराग कण। क्या बनते हैं बेटा इससे? पराग कण, या आप क्या कह सकते हो? लघु बीजाणु, लघु बीजाणु, ठीक है, लघु बीजाणु, माइक्रोस्पोर्स। ये प्रक्रिया होती है पूरी। देखो क्लास इलेवेंथ में एक चैप्टर था cell, cell and cell division, ठीक। उस सेल डिवीजन में आपने पढ़ा था कि जो सेल डिवाइड होती है वो दो तरीके से होती है, या तो माइटोसिस या मियोसिस, अर्धसूत्री विभाजन या सूत्री विभाजन हिंदी में कहते हैं। तो सूत्री विभाजन का मतलब होता है पराग, बेटा पराग मात्र कोशिका किसे कहते हैं? पीयूष यादव, मैं अभी क्या कह रहा हूं, जैसे पॉलिन मदर सेल यानी पॉलिन को बनाने वाली कोशिका, पॉलिन ग्रेन को बनाने वाली कोशिका को हम क्या कहेंगे? Pollen mother cell. ऐसे ही हिंदी में क्या कह रहे हैं इसको हम? पराग कण को बनाने वाली कोशिका, पराग मात्र कोशिका, ठीक है। पराग कण को बनाने वाली कोशिका को हम क्या कहते हैं? पराग मात्र कोशिका। हाँ, अभी सेल डिवीजन पे आते हैं। देखो सेल डिवीजन दो टाइप का होता है बेटा, यानी कोशिका विभाजन। ये क्लास इलेवेंथ का टॉपिक है, मैं यहाँ जल्दी से समझा दे रहा हूं। यानी दो तरीके से कोशिका विभाजन होता है, या तो माइटोसिस या मियोसिस, ठीक है। हिंदी में इसको हम सूत्री विभाजन कहते हैं, सूत्री विभाजन, और इसको हम कहते हैं अर्धसूत्री विभाजन, अर्धसूत्री। इन दोनों में अंतर क्या होता है वो समझ लो फटाक से। दोनों में क्या अंतर होता है बेटा? देखिए सूत्री विभाजन में मान लो एक कोई कोशिका है, द्विगुणित कोशिका है, यानी इसमें क्रोमोजोम की संख्या डबल है, और जब ये डिवाइड होगी तो इससे दो और कोशिका बनेंगी और उनमें गुणसूत्रों की संख्या समान होगी, तो इसे कहते हैं सूत्री विभाजन। यानी गुणसूत्रों की संख्या समान, मान लो ये द्विगुणित कोशिका है, द्विगुणित, ठीक है, तो इनसे बनने वाली कोशिकाओं भी क्या होंगी? द्विगुणित ही होंगी, ठीक।
क्या होंगी बेटा? द्विगुणित। और अर्धसूत्री विभाजन में क्या होता है? अर्धसूत्री विभाजन में बेटा मान लो हमारे पास कोई कोशिका है, वो टू एन है, ठीक? द्विगुणित है, यानी क्रोमोजोम की संख्या डबल है इसमें। तो पहले इससे दो सेल बनती हैं और फिर दो से और दो दो सेल बनती हैं तो टोटल चार सेल बनेंगी। यानी इसमें जो कोशिका का निर्माण होगा वो चार कोशिकाओं का, एक कोशिका से। और इनमें गुणसूत्रों की संख्या आधी रह जाती है। गुणसूत्रों की संख्या आधी रह जाती है, इसलिए इसे अगुणित संख्या कहते हैं, हैप्लॉइड सेल, अगुणित। या हम इसे क्या कहेंगे बेटा, हैप्लॉइड सेल, हैप्लॉइड सेल। ये मदर सेल है, यानी मातृ कोशिका कहते हैं। मातृ कोशिका डिवाइड होके क्या बना रही है, डॉटर सेल, इनको हम कहते हैं पुत्री कोशिका, डॉटर सेल्स, है ना। तो मातृ कोशिका जब डिवाइड होती है तो उससे पुत्री कोशिका बनती है बेटा। अब फिर से समझो, मान लो कोई मातृ कोशिका है, उसके पास क्रोमोजोम है 46, ठीक। अब हम हिंदी में ह्यूमन की कोशिका का एक उदाहरण लेके समझते हैं, ठीक है। हाँ बेटा अमित चौरसिया, तुम सो जाओ, तुम्हें नींद आ रही है तो। <laughs> मेरी बात समझो, मान लो ह्यूमन की कोई कोशिका है और हमारी कोशिका में गुणसूत्रों की संख्या होती है 46, यानी क्रोमोजोम्स की संख्या होती है 46। अगर वो कोशिका माइटोसिस करती है, मान लो सूत्री विभाजन करती है, यानी वो डिवाइड होती है, तो एक कोशिका से दो कोशिका बनेंगी, तो उन दो कोशिकाओं में भी गुणसूत्रों की संख्या कितनी होगी, 46, यानी समान। यानी अगर इसमें 46 है तो इनमें भी कितने होंगे बेटा, 46 46, यानी गुणसूत्रों की संख्या समान रहती है मातृ कोशिका और पुत्री कोशिका में। तो ऐसे विभाजन को हम क्या कहते हैं बेटा, सूत्री विभाजन या माइटोसिस। ऐसे ही मियोसिस में देखो, अगर एक मातृ कोशिका में 46 क्रोमोजोम है और वो अर्धसूत्री विभाजन कर रही है, मियोसिस कर रही है, तो पहली चीज, पहला अंतर तो यह होगा कि एक कोशिका से चार कोशिका बनेंगी, यहां एक कोशिका से दो बनती हैं और अर्धसूत्री में एक से चार बनती हैं, और चारों कोशिकाओं में गुणसूत्रों की संख्या आधी हो जाती है मातृ कोशिका के। मान लो किसी मातृ कोशिका में 46 क्रोमोजोम्स हैं तो इसकी डॉटर सेल्स में कितने होंगे बेटा, आधे हो जाएंगे, यानी 23 23 हो जाएंगे, सब में 23 23। इसलिए इसका नाम पड़ गया अर्धसूत्री, अर्ध आधा सूत्री गुणसूत्र, यानी जब गुणसूत्रों की संख्या आधी हो जाए मदर सेल से डॉटर सेल्स में, तो इस कोशिका विभाजन को क्या कहेंगे हम, मियोसिस। अब आते हैं फटाफट से टॉपिक पर।
देखो, इस तरीके से कोशिका विभाजन होगा। सबसे पहले क्या होगा? बीजाणुजन ऊतक की कोशिकाएँ अर्धसूत्री विभाजन द्वारा विभाजित होकर लघु बीजाणु चतुष्ट बनाती हैं। लघु बीजाणु चतुष्ट बन, बनाती हैं। समझ लो। अब डायग्राम से समझो एक एक करके अच्छे से। अब एक एक करके हम अच्छे से समझेंगे बेटा। देखो मान लो हमारे पास ये कोई कोशिका है और इस कोशिका का नाम है पॉलेन मदर सेल। इसका नाम है बेटा पॉलेन मदर सेल, ठीक है? और हिंदी में हम इसे क्या कहेंगे? पराग मातृ कोशिका, ठीक है? पराग मातृ कोशिका। अब सबसे पहले क्या होगा? ये कोशिका मियोसिस, यानी इसको हम क्या कहेंगे? मियोसिस को हम क्या कहेंगे बेटा? अर्धसूत्री विभाजन। दो बार में होता है ये अर्धसूत्री विभाजन। तो जैसे ही ये अर्धसूत्री विभाजन करेगी ये कोशिका, इससे कितनी कोशिकाएँ बन जाएँगी बताओ? इससे बन जाएँगी दो कोशिकाएँ, ठीक है? पहले दो बनती हैं, फिर एक और स्टेप में मियोसिस होगा, इसे बोलेंगे हम मियोसिस टू, इसे हम बोलेंगे मियोसिस टू अर्धसूत्री, ठीक है बेटा? तो अब इससे कितनी सेल बन जाएँगी बताओ? इससे बन जाएँगी टोटल चार, और ये चारों कोशिकाएँ एक दूसरे से अभी चिपकी हुई हैं, ठीक? तो ये बन गई चार कोशिकाएँ। इसको हम कहते हैं, ये जो बनता है आपका लघु बीजाणु चतुष्ट, लघु बीजाणु, लघु बीजाणु चतुष्ट, ठीक है? यानी इसको बोलते हैं माइक्रोस्पोर टेट्राड। क्या बन गया बेटा इससे? माइक्रोस्पोर टेट्राड। ये चार सेल बन गई, ये चार सेल बन गई, ठीक? अब ये चारों सेल फिर क्या होगा, जब ये और विकसित हो जाएँगे, मैच्योर होंगे, परिपक्व होंगे और डिहाइड्रेट होंगे, थोड़ा सा इनका जब जो वाटर लेवल है कम होगा इनके अंदर, तो ये क्या होंगे, सारे अलग-अलग परागकण बन जाएँगे, या इनसे क्या बन जाएँगे, हम क्या कहें इनको, परागकण, परागकण या परागकण को हम क्या कह सकते हैं, परागकण को क्या कह सकते हैं बेटा, लघु बीजाणु, ये तो ये जो प्रोसेस है पूरा, इसी को हम कहते हैं लघु बीजाणु जनन, ठीक है, लघु बीजाणु जनन। अब आया समझ में सबको? जल्दी से बोलो, समझ में आ गया? एक बार फिर से देखो डायग्राम। सब, सबसे पहले हमारे पास क्या थी, एक पराग मात्र कोशिका थी। पराग मात्र कोशिका में मियोसिस हुई और मियोसिस होने से एक पहले दो कोशिका बनी, दो से चार बनी, और फिर ये चारों कोशिकाएँ अलग-अलग होके क्या बन गई, परागकण बन गए, ठीक। वेरी गुड विवेक, धर्मवीर, विकास, विपिन यादव, आकाश, अनुराग, सबको समझ में आ गया, वेरी गुड। अभिनव, हाँ, Arpita Pandey very good, Sneha Pandey very good, Bhavna Sharma, Bholu Chauhan, Prashant Yadav, Sneha, Umakant, Pratiksha, Vivek, Vikas, Kanak, Mansi, Kartikeya, very good, very nice, सबको समझ में आ गया, ठीक है। इसको देखो एक पीछे वाले डायग्राम से समझ लो। सबसे पहले पॉलिन मदर सेल देखो एक बार और फिर से। सबसे पहले हमारे पास कौन सी थी, पॉलिन मदर सेल, ये द्विगुणित होती है, इसमें मियोसिस बन हुआ, दो कोशिकाएँ बनी, फिर मियोसिस टू हुआ, चार कोशिकाएँ बनी, और फिर ये परिपक्व होके मेच्योर होके इनसे क्या बन गए, पॉलिन ग्रेन्स, ठीक है। अब ये सब पॉलिन ग्रेन कहाँ बन रहे हैं, कोई मुझे बता सकता है कि ये जो पूरी प्रोसेस हुई है बेटा, ये जो पॉलिन ग्रेन की पूरी प्रोसेस हुई है कहाँ हो रही है ये सारी, माइक्रोस्पोरेंजियम में, माइक्रोस्पोरेंजियम में। अब मैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तुम लोगों से पूछ रहा हूँ, ठीक है। हाँ, परागकोश के अंदर, वेरी गुड। परागकोश के अंदर जो माइक्रोस्पोरेंजियम है, माइक्रोस्पोरेंजियम के सेंटर में अभी मैंने तुम्हें क्या, क्या पढ़ाया था, माइक्रोस्पोरेंजियम के सेंटर में कौन से ऊतक पाए जाते हैं, कौन से टिश्यूज पाए जाते हैं बेटा? माइक्रोस्पोरेंजियम के बीच में बिल्कुल सेंटर में अभी अभी पढ़ाया था मैंने, कौन से ऊतक टिश्यूज पाए जाते हैं? भूमिपाल टेपिटम नहीं है, गलत। सलोनी गलत। अच्छा बीजाणुजन, ठीक है, वेरी गुड। स्पोरोजीनस, हाँ हाँ। गंगा वेरी गुड, सविस्ता ने सही बनता है, श्रुति, अभिषेक कुमार, आकाश, वेरी गुड। लघु बीजाणुजन ऊतक, वेरी गुड। यानी देखिए ये पूरी जो प्रोसेस हो रही है ये एंथर के सेंटर में, यानी जो माइक्रोस्पोरेंजियम था वहाँ पर जो स्पोरोजीनस टिश्यूज थे वहाँ से, यानी कहने का मतलब है, अब मैं तुमसे एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल पूछ रहा हूँ, बताओ कि ये जो पॉलिन मदर सेल है, ये जो पॉलिन मदर सेल है बेटा, ये कहाँ से आई? ये पॉलिन मदर सेल कहाँ से आई? ये स्पोरोजीनस टिश्यूज से आती है। यानी यहाँ पर जो स्पोरोजीनस टिश्यूज हैं, यहाँ पर जो लघु बीजाणुजन ऊतक होते हैं बेटा, इन्हीं की ये जो कोशिकाएँ हैं, इन्हीं की जो कोशिकाएँ हैं एक एक करके पराग मात्र कोशिका बनती चली जाती है। लघु बीजाणुजन यानी स्पोरोजीनस टिश्यूज में से ही जो कोशिकाएँ हैं, वो पराग मात्र कोशिका बनती चली जाती है। मतलब वो अर्धसूत्री विभाजन कर करके ऐसे चार चार पॉलिन ग्रेन बनाती हैं। एक कोशिका से चार पॉलिन ग्रेन बन रहे हैं, चार पॉलिन ग्रेन बन रहे हैं। मान लो स्पोरोजीनस टिश्यूज में हज़ारों कोशिकाएँ हैं तो हज़ारों से और चार चार बनेंगे तो ऐसे करके बहुत सारे पॉलिन ग्रेन बन जाते हैं। आगे बात समझ में पीयूष यादव, गुड। शहनवाज सर हिंदी में भी लिखो। बेटा सब कुछ तो हिंदी में लिखा है। देखो, पराग मात्र कोशिका अर्धसूत्री विभाजन, लघु बीजाणु चतुष्ट सब हिंदी में लिखा है। ध्यान से देखा करो बोर्ड पर। प्रियंका, यस सर, आ गया समझ में। वेरी गुड। राशि तोमर, आस्था, आकाश, आदित्य, मोहम्मद अर्श, मोहम्मद अर्श, आर्यन पटेल। <laughs> ठीक है, यानी ये डायग्राम के साथ अब हम पूरा पूरा अच्छे से डिफाइन कर सकते हैं। सबसे पहले क्या डिफाइन करोगे बेटा? प्रोसेस को डिफाइन करेंगे कि the process of formation of microspores from pollen mother cell by meiosis is called microsporogenesis. Geetika Solanki, बहुत अच्छा। माइक्रोस्पोर टेट्राड क्या है? माइक्रोस्पोर टेट्राड मतलब माइक्रोस्पोर, चार माइक्रोस्पोर का ग्रुप, चार माइक्रोस्पोर जब एक दूसरे से जुड़े हुए रहते हैं तो उसे माइक्रोस्पोर टेट्राड कह देते हैं। राहुल चौहान, भिवा कुमारी, बोलू चौहान, अभिषेक कुमार, मोहम्मद अस, गंगा, आदित्य सोलंकी, ठीक है। अभी बताएँगे बेटा आदित्य कैसे बनाते हैं। तो यहाँ समझ में आ गया आप सबको। माइक्रोस्पोरोजेनेसिस की डेफिनेशन बता दोगे, हिंदी वाले हिंदी में बता देंगे कि भाई एक पराग मातृ कोशिका से अर्धसूत्री विभाजन के द्वारा लघु बीजाणु के निर्माण की प्रक्रिया को हम लघु बीजाणु जनन कहते हैं। इसके बाद ये डायग्राम बना दोगे, चाहे ये वाला जो मैंने बनाया है आपके लिए, इस वाले डायग्राम को बना सकते हो। कहाँ गया भाई ये वाला, ये वाला देखो, तो ये वाला डायग्राम बना दोगे, डिफाइन लिख दोगे, ठीक है। हाँ।
ठीक, हाँ वेरी गुड, अच्छे से समझ में आ गया सबको, वेरी गुड। स्पोरोजीनस, अब आते हैं आगे। अभी देखो होता क्या है ये, एक बार ऐसे समझो, जैसे माइक्रोस्पोर टेट्राड बन गए, अब मान लो ये हमारे पास बहुत सारे पॉलन ग्रेन बन गए, ठीक है, ऐसे मान लेते हैं, जैसे मान लो ये हमारा परागकोश है, मैं ऐसे थोड़ा समझाने के लिए बना दे रहा हूं, ऐसे ही बना दे रहा हूं, मान लो, मान लेता हूं कि ये इसमें बहुत सारे पॉलन ग्रेन बन गए सर, परागकण बन गए ये अंदर ही अंदर बहुत सारे। अब क्या होगा सर, है ना, अब क्या होगा, ये सब परागकण है बेटा, मान लो ये सब क्या है, परागकण है, और किसके अंदर है ये, एंथर के अंदर, एंथर यानी परागकोश के अंदर, जो पॉलन सैक था ना उसमें माइक्रोस्पोरेंजियम, उसके अंदर है। ऐसे कितने परागकोश होंगे, ऐसे कितने परागकोश के अंदर कितने माइक्रोस्पोरेंजियम होंगे, चार, क्योंकि माइक्रोस्पोरेंजियम में चार कॉर्नर होते थे, चार कॉर्नर मतलब बाइलोब्ड और डाइथीकस था ना, ठीक है, तो चार इसमें परागपुटी है, पॉलन सैक है, उसमें ये परागकण भरे हुए हैं। अब क्या होगा सर, परागकण भी बन गए, अब क्या होगा, अब एक कंडीशन ऐसी आएगी कि ये पूरा जो हमारा ये जो पॉलन सैक है ये कहीं से रप्चर्ड होगा, ऐसे यहां से ये फट जाएगा, मान लो ऐसे करके फट गया ये, ठीक है बेटा, ऐसे ये फट गया, यहां से इतना फट गया ये। अब फटने की जो प्रक्रिया है मैच्योर होने के बाद, ये जो बस्ट होगा, ये जो फटने की प्रक्रिया है, इसका नाम बोलते थे हम dehiscence of anther. Dehiscence, D E H I S C E N C E, dehiscence of anther मैंने बताया था, यानी स्फुटन ऑफ, स्फुटन की प्रक्रिया, परागकोश के स्फुटन की प्रक्रिया। अब ये जैसे ही डिहिसेंस होगा तो ये सारे पॉलन ग्रेन यहां से निकल के बाहर आना शुरू हो जाएंगे, सारे पॉलन ग्रेन यहां से बाहर आ जाएंगे, ये ऐसे, ठीक है। तो यहां पे देखो डिहिसेंस ऑफ एंथर पे क्वेश्चन आता है, मैंने अभी चार लेयर बताई, डिहिसेंस माने फटना, ठीक है श्रुति। तो जैसे ही पहले पढ़ाई करो तब अरबपति बनोगे भाई अमित, ठीक। <laughs> पहले पढ़ाई तो कर ले, पढ़ने के नाम पे बोल रहा है भाई। स्पोरोटिश्यू को हिंदी में लिख दीजिए, स्पोरोजीनस लघु बीजाणु जन ऊतक, लघु बीजाणु जन ऊतक। तो डिहिसेंस ऑफ एंथर में बताओ कौन सी लेयर काम करती थी? मैंने तुम्हें बताया था कि शुरू की तीन लेयर एपिडर्मिस, एंडोथीसियम और मिडिल लेयर तीनों मिलके इसके स्फुटन में भी भाग लेती हैं, फटने में। स्फुटन माने फटना, तौहीद, तौहीद अहमद, स्फुटन माने फटना, रप्चर्ड, बस्ट।
ठीक है, नहीं विष्णु सिंह टेपिटम नहीं होगा, टेपिटम तो केवल न्यूट्रिशन प्रोवाइड करती थी, ठीक है। हाँ एंडोथीसियम हो सकता है। हाँ चलो अब देखिए टाइम हो रहा है थोड़ा सा, मैं आप लोगों को यहाँ तक कल इसको आगे फॉरवर्ड पढ़ाऊँगा। एक दो बच्चे बार बार पूछ रहे हैं, एक दो बच्चे बार बार पूछ रहे हैं सर नोट्स कैसे बनाएँ। देखो ध्यान से सुनो भाई, नोट्स बनाने का तरीका क्या है। नोट्स बनाने का तरीका ये है कि पहले आप टॉपिक को अच्छे से समझ लिया करो, है ना। जैसे मान लो अच्छे से आपने समझा, सपोज माइक्रोस्पोरोजेनेसिस है, आपने अच्छे से समझा। नोट्स बनाने के लिए सबसे पहले आप टॉपिक समझने के बाद जो भी हेडिंग है उसमें सबसे पहले उसकी डेफिनेशन लिखो, है ना। माइक्रोस्पोरोजेनेसिस है जैसे, तो सबसे पहले हम इसकी डेफिनेशन को नोट करते हैं। डेफिनेशन के बाद अगर मान लो इसमें कोई डायग्राम है तो डायग्राम बनाना है, और अगर इसमें कोई एग्जाम्पल है तो हमें एग्जाम्पल भी लिखना है, ठीक है। और एग्जाम्पल लिखने के बाद हमें क्या करना है, अगर इसमें कोई एक आध क्वेश्चन कराया है तो प्रैक्टिस कर लेना है। अब बात आती है कि सर कितना लिखें, है ना, डेफिनेशन में कितना लिखें। देखो मैं जो आपको यहाँ पे लिखा रहा हूं, यहाँ पे जो आपकी पीडीएफ आती है, यहाँ पे जो मैं भी लिखता हूं वो बिल्कुल एनसीईआरटी में से जितनी भी, जितनी बोर्ड के हिसाब से डेफिनेशन होनी चाहिए उतनी यहाँ पे लिखी होती है। तो एनसी, या तो आप एनसीईआरटी से लिख के नोट्स बना सकते हो, या फिर आप इन्हीं पीडीएफ से, क्योंकि यहाँ पे पीडीएफ में क्या है कि अलग-अलग स्लाइड बनानी पड़ती है तो कुछ पॉइंट अलग-अलग स्लाइड पे हो सकते हैं। दूसरा यहाँ हिंदी और इंग्लिश में दोनों में बनाते हैं, तो आप लोग या तो सिर्फ हिंदी में बनाओ या सिर्फ इंग्लिश में बनाओ। तो जो अलग-अलग पीडीएफ है उनको देखते रहा करो पेज को, और उन सबको एक ही जगह इकट्ठा करके उनके नोट्स बना लो। जल्दी आएगा बेटा, सादिक अब्बास जल्दी आएगा, ठीक है, बहुत पहले हो जाएगा बेटा, बोर्ड एग्जाम से पहले सिलेबस अच्छे से हो जाएगा, रिवीजन भी हो जाएगा एक बार आपका, ठीक। तो इस तरीके से आप शॉर्ट पॉइंट्स में, बुलेट पॉइंट्स में नोट्स बनाते रहना ताकि आपके रिवीजन में काम आएँगे, ठीक है। और कल हम इसमें आगे फिर माइक्रोस्पोरोजेनेसिस से आगे की चीजें समझेंगे। माइक्रोस्पोरोजेनेसिस को आज समझा दिया मैंने, अब कल हम इसमें परागकणों को यानी पॉलन ग्रेन्स को समझेंगे कि सर ये जो पॉलन ग्रेन्स हैं ये क्या होते हैं, ठीक है। और बेटा कोशिश करो ज़्यादा से ज़्यादा लोग ज्वाइन करें, अपने फ्रेंड्स को बोलो, क्योंकि आपको इतने कम पैसे में इतना अच्छा कंटेंट आपको मिल रहा है। और हम बहुत जल्दी ही नाइन्थ और इलेवेंथ का भी बैच शुरू करने जा रहे हैं बेटा, है ना। इलेवेंथ क्लास का हमारा बैच शुरू हो रहा है पंद्रह तारीख से, बायो का, बायो फिजिक्स केमिस्ट्री सब चलेंगे उसमें। तो आप लोग अपने फ्रेंड्स को, अपने जूनियर्स को भी बता दीजिएगा कि जो बच्चे ज्वाइन करना चाहते हैं वो जल्दी से इसका सब्सक्रिप्शन ले लें, ठीक है।
और हाँ इलेवेंथ और ट्वेल्थ दोनों शुरू हो जाएँगे फिर। पंद्रह से हमारा इलेवेंथ का शुरू हो जाएगा, नाइन्थ और इलेवेंथ। हम बेहतरीन से बेहतरीन कंटेंट देने, देने की कोशिश कर रहे हैं आपको, बहुत कम, ताकि हर बच्चा अच्छे से पढ़ाई कर सके बेटा। तो चलिए मिलते हैं आज के बाद अगली क्लास में, हम कल मिलते हैं। आज बस इतना ही। Thank you so much. Rahul Chauhan, thank you बेटा। <laughs> Rahul, Vibha Kumari, bye, take care बच्चों, ओके।